आप सभी को जय मसीह की। मैं आपका होस्ट Shilash Murmu, मैं आप तमाम इस हिंदी होप चैनल में स्वागत करना चाहता हूं। आज जो हमारा विषय है वो है वचन में लिखा है, भाग दो में हम बहुत कुछ सीखेंगे। आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर ही था। आज हमारे बीच में एक खास मेहमान मौजूद हैं, मैं उनका आप लोगों से रूबरू कराना चाहता हूं। Elder Anthony Sharma जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है और हमारे लिए सौभाग्य है कि हम आपको इस हमारे हिंदी होप चैनल में आपके साथ हम समय बिता सकते हैं। और आज की जो विषय है, हमारे दर्शकों के पास, हमारे विश्वासियों के पास बहुत ऐसे सवाल हैं, वो लोग जवाब ढूंढते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आप हमें जरूर अगुवाई करेंगे, मदद करेंगे। तो इस आ, आगे बढ़ने से पहले आइए हम सब कोई परमेश्वर से आशीष मांगे। आइए हम प्रार्थना करें। धन्यवाद देते हैं स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आप ही हैं जो हमें अगुवाई करते हैं। अगर आप ना होते तो हम एक पल के लिए भी हम अपने जीवन के बारे में सोच नहीं सकते हैं, क्योंकि ये जो जीवन है आपने हमें दिए हैं, ये उस धूल और उस मिट्टी से बनाया हुआ है और आपने हमारे इस मरे हुए शरीर पर अपने श्वास दी है और हम जीवित हैं। आज की सभा में आप, हम आपके अगुवाई को चाहते हैं और आप हमें अगुवाई करें ताकि हम सीख सकें। इस छोटी सी प्रार्थना को प्रभु यीशु ख्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन।
आमीन।
शर्मा जी, आपने हमें बताया कि बीते जो हमारा भाग था वचन में लिखा है, बताया कि ये जो पवित्र शास्त्र है आ, कितना सामर्थ्य है, मतलब लोगों के जीवन में मनों को सूद करता है, उन्हें राह दिखाता है। और आज हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये जो पवित्र शास्त्र है यीशु मसीह के समय में तीन भागों में विभाजित किया गया था, वो ऐसा क्या है, क्या आप हमें बताएंगे?
जी हाँ, ये बहुत सुंदर सा आ, प्रश्न आपने किए हैं। यीशु मसीह जब ये इस संसार में था तो यीशु मसीह के समय में भी जो धर्मशास्त्र था, लेकिन पुराने नियम था, नए नियम नहीं। नए नियम यीशु मसीह इस दुनिया में जो कुछ किया उसके बाद जब चला गया तब फिर नए नियम का लिखा हुआ। यीशु के समय में पुराने नियम था और बाइबल हम लोगों को बतलाते कि कौन तीन भाग में वो बटे हुए थे, जिसका जो चर्चा है जो बुक ऑफ लूक चैप्टर 24 और वर्स 44 में लिखा है, इसको मैं सुनाना चाहता हूँ।
जी। जी जी।
ठीक। फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वे बातें हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी कि अवश्य कि जितने बातें मूसा की व्यवस्था और भविष्यवक्ताओं और भजनों की किताबों में मेरे विषय में लिखी है सब पूरी है। तो यीशु ने तीन भागों को इस्तेमाल किया।
जी।
एक पहला था मूसा की व्यवस्था, दूसरा जो था भविष्यवक्ताओं, तीसरा जो रहा भजनों की पुस्तक।
मूसा, नब, हाँ, भजनों।
तो यीशु के समय में ये जो तीन जो किताब, तीन जो हिस्से थे, और ये सब जितना भी वचन थे पुराने नियम में, सब यीशु मसीह ही की चर्चा करते थे।
बहुत बहुत धन्यवाद, मैं सहमत हूँ। आपने हमें बताया कि जैसे मूसा का किताब है, उनको इतिहास भी आ, बताता है कि क्योंकि जो सृष्टि है वो उस पहले चीज़ों को हमें बताता है। और आपने बताया कि भविष्य वक्ताओं के द्वारा जो लिखा गया वो एक किताब हो गया और एक भजन का पुस्तक है। यानी कि आप ये बता रहे हैं कि यीशु मसीह के टाइम में आ, ये तीन चीज़ें आ, इसके विषय में वो लोगों को सिखाता था। लेकिन जब हम नया नियम में देखते हैं, आ, शायद वो प्रेरितों की किताब में ही होगा, जब यीशु मसीह चेलों को भेजा अलग-अलग जगह में, तो उनके चेले अलग-अलग जगह में जाते हैं, प्रचार करते हैं और वहाँ पे देखते हैं कि एक बिरियन लोग हैं जो लोग परमेश्वर के वचनों को शायद ठीक से समझ नहीं सकते थे। आ, क्या है परमेश्वर के विषय में, वो क्या बताते हैं, वो लोग हर एक दिन ढूंढते थे। क्या आप बताएंगे कि ये बिरियन और धर्मशास्त्र के विषय में ऐसा क्या बातें हैं
पौल जो था वो प्रचारक था। वो हर एक जगह, जैसे आपने कहा कि हर एक जगह पर वो जाकर प्रभु के जो वचन है प्रचार करते थे। तो यहाँ पर बाइबल कहते हैं, जो प्रेरितों के जो पुस्तक में एक्स चैप्टर 17 वर्स 11 में, ये लोग तो थेसलोनिका के यहूदी से भले थे। किसके विषय में बात करते? बेरियन लोगों के।
बिरियन लोगों के विषय में?
और उन्होंने बड़ी लालसा से परमेश्वर के वचन को ग्रहण किया, बड़ी खुशी से लोग परमेश्वर के वचन को ग्रहण किया और प्रतिदिन पवित्र शास्त्र में ढूंढते रहे कि ये बातें यूं ही है कि नहीं।
ग्रहण किया। जी जी।
वो लोग प्रभु के वचन को सुनते थे, बट वो लोग अपने घर पर जब वापस जाते थे, वो लोग क्या करते थे? ढूंढते थे कि पौलुस जो कुछ बतलाया सही है या गलत। और आज के जमाने में जानते क्या होते? आज के जमाने में लोग प्रभु के वचन सुनते, लेकिन लोग ढूंढते नहीं है। और हम लोगों को परमेश्वर के वचन को ढूंढना है, देखना, खुद अपने आप सीखना कि जो कुछ प्रचारक बतलाया, जो कुछ आज मैं सुना, जो कुछ आज मैं सीखा, वो सही है, प्रभु के वचन में है या नहीं है।
नहीं है, बिल्कुल सही बात है। और एक मैं जानना चाहता हूँ, एक विषय है, आज जो हम भोजन खाते हैं वो आज ही के लिए सीमित है, कल के लिए हमें और एक दूसरा भोजन लेना पड़ता है। लेकिन हम हर एक दिन भोजन खाते हैं, लेकिन एक दिन हमें मरना पड़ता है। क्या पवित्र शास्त्र हमारे इस जीवन के विषय में बताता है?
यीशु मसीह ने कहा, यीशु मसीह ने कहा कि लिखा है कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं परंतु परमेश्वर के हर एक वचन से जीवित रह सकते।
आमीन।
इस वचन को हम लोगों को क्या करना है, खाना है, किस तरह से खा सकते, इसको जब हम पढ़ते, जब इसको हम पढ़ेंगे हम आत्मिक जिंदगी में बढ़ेंगे, आत्मिक जिंदगी में उन्नति करेंगे, हमारा रिश्ता प्रभु के साथ और गहरा और मजबूत होंगे, हमारा राह भी मजबूत होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सहमत हूँ आपके विचारों से, यानी आप हमें ये बताना चाहते हैं परमेश्वर का जो वचन है हमारे आत्मिक के लिए एक भोजन है। प्रिय दर्शकों, आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं कि ये पवित्र शास्त्र एक हमारे हर एक दिन या दैनिक जीवन के लिए कितना एक अहम हिस्सा है। जो हमारा जो हम जो हर एक दिन भोजन खाते हैं वही काफ़ी नहीं होता है, लेकिन ये जो परमेश्वर का वचन है यही हमें सदा युगानुयुग तक जीवित रखता है। हमारे विचार विमर्श आगे बढ़ते रहेगी और हम अगुवा करते हैं, बने रहिए, कहीं मत जाइएगा। हम मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। प्रिय दर्शकों, आप तमामों का स्वागत है। छोटी सी ब्रेक के बाद हमने देखा कि जो वक्ता हमें बताया कि परमेश्वर के वचन के बारे में अलग-अलग तरीकों से। अ, शर्मा जी, ये जो परमेश्वर का वचन है, आपने कुछ देर पहले बताया था कि एक भोजन के साथ उसका ताल्लुक है, लेकिन ये जो वचन है जब हम ग्रहण करते हैं, जब हम लेते हैं, तो हमें क्या ऐसा और क्या अनुभव होता है, क्या हमें बताएंगे?
आ, ये सत्य वचन है, पवित्र वचन है, परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है और हमारी जिंदगी में बदलाव लेकर आते हैं।
जी।
जैसे पहले हम सीखे थे कि प्रभु का जो वचन है हमारे आत्मिक भोजन है। यिर्मयाह नबी हम लोगों के बतलाते हैं कि जब प्रभु का जो वचन उसके पास आया तो क्या हुआ। जब तेरा वचन मेरे पास पहुंचे तब मैंने उन्हें मानो खा लिया। और जब प्रभु के वचन को उसने खा लिया तो क्या हुआ?
वाह, बहुत अच्छी बात।
बोले तेरे वचन मेरे मन की हंसी और आनंद का कारण हुआ है।
आमीन, आमीन,
आनंद का कारण हुआ क्योंकि सेनाओं की, क्योंकि सेनाओं के परमेश्वर यहोवा ये यही कहलाता है। ये जो परमेश्वर का जो वचन है हमारे जिंदगी में खुशहाली लेकर आता, हमारे उदासीपन को दूर करता ना।
आमीन। दूर करता है, बिल्कुल।
आज बहुत से जो लोग जिसके मन उदास है कि नहीं है, प्रभु के वचन को खाइए, पढ़िए, देखिए आपकी जिंदगी में क्या परिवर्तन होता है।
और वचन यह भी बताता है कि परमेश्वर को वो जो वचन है वो मधु से भी मीठा है।
जी हाँ,
जब हम देखते हैं यीशु मसीह के जीवन में, जब वो लोगों को बता रहा था, उनके साथ बारह चेले साथ में होते थे, उनके जीवन में भी बहुत ढेर सारा सवाल होता था और पीटर जो थे वो बहुत ज़्यादा सवाल करता था, बहुत ज़्यादा पूछता था कई सारे विषय में।
जी हाँ,
अ, बाइबल में ऐसे जगह में है जो पतरस जो है वो परमेश्वर के विषय में कुछ जानना चाहता है। क्या आप हमें बताएंगे वो जो पतरस है अ, परमेश्वर के वचन के प्रति वो क्या जानना चाहता था?
ये जो यीशु के जो चेले लोग थे, यीशु ये जो बारह चेले लोगों को सिखलाते थे, पढ़ाते थे, समझाते थे, और ये लोग जब सुने तो पतरस के मन में जो सवाल आया, जिसने आप, आपने जो कहा कि यीशु के वचन के प्रति क्या उसके जिंदगी में जो सवाल था, तो पतरस ये जो सवाल यीशु के पास लेके आया और उसने कहा, साइमन पतरस ने यीशु को उत्तर दिया ना कि हे प्रभु, हम किसके पास जाए?
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
आनंद जीवन की बातें तो तेरे ही पास है।
आमेन,
तो ये परमेश्वर का जो वचन है, आनंद जिंदगी इसमें, ये हम लोगों को उस राह के विषय में समझाते हैं, पढ़ाते हैं, सिखाते हैं। और ये जो वचन है, जैसे प्रभु का वचन है, सत्य वचन है, इसको पढ़ने से हम अपने जिंदगी को तैयार कर सकते हैं आनंद जिंदगी के लिए।
आमेन। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात।
या
मैं सहमत हूँ आपके विचारों से। यीशु मसीह जब इस दुनिया में मतलब खास करके वो जो साढ़े तीन साल उन्होंने सेवकाई किया, बहुत लोगों के पास वो गया, जैसे सदूसी भी हैं, फरीसी लोग भी हैं, ये लोग धर्मशास्त्र के लोग कहलाते थे, ज़्यादा जानकारी रखते थे। लेकिन यीशु मसीह धर्मशास्त्र के विषय में उन लोगों को क्या बतलाना चाहता था?
उस समय यीशु मसीह ने धर्मशास्त्र के विषय में लोगों को क्या बतलाया और जिसका जो रिश्ता आज भी है। बाइबल कहते हैं यूहन्ना के पुस्तक में जॉन 5:39 में ये यीशु ने कहा, तुम पवित्र शास्त्र में ढूंढते हो क्योंकि समझते हो उसमें आनंद जीवन तुम्हें मिलता है, और ये वही है जो यीशु की गवाही देता।
आमेन, आमेन।
तो ये जो बाइबल है सलास, Shilash, किसके गवाही देता, किसके विषय में बतलाते? यीशु मसीह के विषय में।
यीशु मसीह के विषय में
बाइबल के कोई एक पन्ना खोलिए, कोई एक कहानी पढ़िए यीशु मसीह के विषय में। तो ये जो बाइबल है यीशु मसीह की प्रेम कहानी हम मनुष्य के लिए है। इसलिए हम लोगों को इस वचन को पढ़ना, इसमें आनंद जिंदगी है, उस आनंद जिंदगी, उस आनंद जीवन का प्रभु परमेश्वर जिसने हम लोगों को दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो परमेश्वर का वचन है ये यीशु मसीह के विषय में गवाही देता है, बताता है। लेकिन ये जो परमेश्वर का वचन है यीशु मसीह के विषय में बताता है, लेकिन ये वचन, अ, कैसे एक विश्वासियों के जीवन में काम करता है?
ये बहुत बहुत सुंदर सवाल।
इसको हम लोगों को देखना है कि ये जो वचन है किसी मनुष्य का वचन नहीं है, परमेश्वर का वचन है। वो परमेश्वर का वचन जो सदा का है। और जब इस वचन को एक इंसान अपने जिंदगी में लेगा, प्रभावशाली इसके जिंदगी, उसके जिंदगी क्या होगा, उसके जिंदगी में बदलाव आएगा।
आमीन।
तो वचन एक व्यक्ति के जिंदगी को बदलता है, उसमें बदलावट लेकर आता है।
जी, प्रेज़ the Lord.
या
बहुत बहुत धन्यवाद। मतलब आप ये बताना चाहते हैं कि मतलब हम ये भी सीख रहे हैं कि परमेश्वर का जो वचन है वो यीशु मसीह के विषय में गवाही भी देता है, मतलब यीशु मसीह के विषय में ज़्यादा जानकारी हमें देता है। यानी कि जब एक विश्वासी यीशु मसीह के विषय में जब जान, जानने की कोशिश करता है, वो यीशु मसीह को भी जानता है और अपने जीवन को भी महसूस करता है और एक बेहतर और बेहतर तरीके से वो अपने जीवन को सुंदर तरीके से बना सकता है। और जैसे आपने बताया कि परमेश्वर का वचन एक हमारा भोजन है, जब हम खाते हैं, जब हम लेते हैं तो हमारे जीवन में एक आनंद को महसूस कर सकते
जी, परमेश्वर का जो वचन मीठा है। बाइबल कहते हैं कि प्रभु का जो वचन एक मधु के समान है, बहुत ही स्वादिष्ट। हम जब भोजन करते ना, हम स्वाद लेकर भोजन, स्वादिष्ट से भोजन इस्तेमाल करते। इसी तरह जब हम प्रभु के वचन को पढ़ेंगे, इसमें स्वाद है, हम लोगों को इसमें समय निकालना है, सबसे बेस्ट समय निकालकर परमेश्वर के वचन को पढ़ना है, क्योंकि ये जो वचन है हम लोगों को आनंद जिंदगी देते है। ये जो वचन है यीशु मसीह की जो कहानी है यहाँ पर मिलते, हर एक पन्ने में यीशु के विषय में हम जान सकते। तो ये जो पूरा जो धर्मशास्त्र है यीशु मसीह की प्रेम पत्र हम मनुष्य के लिए, जब लोगों के पास प्रेम पत्र आते, किसी ने तेरे पास प्रेम पत्र लिखा?
जी, अभी तक नहीं।
अभी तक नहीं लिखा। जब लोगों के पास अगर प्रेम, प्रेम पत्र जाते, कई बार बार उसको पढ़ते ना, लेकिन ये जो प्रेम पत्र, प्रेम परमेश्वर उसने हम मनुष्य को दिया, हम लोगों को उसको क्या करना है? पढ़ना है, स्वाद इसमें मिलेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। यानी कि ये जो परमेश्वर का वचन है आपने बताया एक प्रेम पत्र है, यानी कि परमेश्वर प्रेम है तो उसका जो लिखा हुआ चीज है वो प्रेम पत्र ही तो है।
हम्म, जी।
बहुत बहुत धन्यवाद अ, शर्मा जी, आपने हमें मदद किया। प्रिय दर्शकों, हमारी बातचीत से हम उम्मीद करते हैं आप आशीषित हुए हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। हम मिलते हैं बहुत जल्द ही एक छोटा सा ब्रेक के बाद।
प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है इस ब्रेक के बाद। जैसे हमने देखा कि पवित्र शास्त्र जो है एक प्रेम पत्र है, एक मधु के समान इसका जो स्वाद है यानी मीठा है। शर्मा जी, आपने हमें मदद आपने हमें मदद किया और मदद भी कर रहे हैं, और कुछ हम आपसे जानना चाहते हैं कि ये जो परमेश्वर का जो वचन है, इसके पास ऐसा किस तरह का क्षमता है जो हमारे विश्वासियों को जीवन को या उनके मन को शुद्ध कर सकता है? क्या आप हमें मदद करेंगे?
प्रभु का जो वचन है इसमें शक्ति है, और किस तरह से प्रभु का जो वचन है एक व्यक्ति के जिंदगी में काम करते, बाइबल कहते हैं जॉन 15 वर्स 3 में, तुम तो उस वचन के कारण जो मैंने तुमसे कहा है शुद्ध है। ये वचन एक व्यक्ति के जिंदगी को साफ करता है। ये जो वचन है एक व्यक्ति के जिंदगी को सुधारता है। एक जो वचन है एक व्यक्ति के जिंदगी में प्रभावशाली करता है।
आमीन। यानी कि जब हमारे जीवन में बीमारी होते हैं तो हम दवा लेते हैं, तो वचन भी उसी तरह ही है। अगर हमारे जीवन में कुछ उतार चढ़ाव होता है तो हमें संतुलन में रखता है, मतलब कि सही जगह में रखता है।
जी हाँ,
लेकिन ये जो परमेश्वर का वचन है, जब हम देखते हैं कि कई तरह से कि परमेश्वर का वचन बहुत ही समर्थी है, लेकिन ये जब परमेश्वर का वचन किसी के जीवन में आता है, यानी कि परमेश्वर का वचन अगर किसी के जीवन में लाया जाता है तो उसके जीवन में कैसा प्रभाव पड़ता है?
अच्छी बात। एक और एक तरीका से इसको इस तरह से कह कहना चाहता हूँ कि क्या होती है जब परमेश्वर का जो वचन एक व्यक्ति के जिंदगी से टकराता है।
हम्म हम्म।
बहुत ही इस वचन में शक्ति, क्योंकि बाइबल हम लोगों को बतलाती है कि जब ये वचन एक व्यक्ति अपना जिंदगी में लेता किस तरह से उसके जिंदगी में काम करते। बाइबल कहते हैं हिब्रू के पुस्तक में, हिब्रूज 4 वर्स 12 में, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दो धारी तलवार से भी बहुत चौका है, जो जीभ और आत्मा और गांठ गांठ और गूदे गूदे को अलग करके बाहर बाहर छेदता है और मन की भावना और विचारों को जांचता है।
जीवित है, चोखा है,
तो प्रभु का जो वचन है एक व्यक्ति का पूरा जिंदगी है उसमें काम करते, उसका सोच, उसका विचार, उसका उठना, उसका बैठना, उसका खाना, उसका पीना, पूरे तरीका से प्रभु का जो वचन है एक व्यक्ति के जिंदगी में, जिंदगी में काम करता।
आमीन। बैठना। जी जी, मैं आपकी बातों से सहमत हूँ। यानी कि पूरे पवित्र शास्त्र अगर बोलेंगे तो एक शास्त्र के समान है, एक अस्त्र के समान है, आ, जो जीवनों को अगर कहीं उसमें अंधकार है तो उसमें ज्योति देता है, अगर बुराई से भरा है तो उसमें भलापन भी यहाँ पे दिखाई देता है।
हम्म।
लेकिन क्या हमें बताएंगे कि ये जो परमेश्वर का वचन है, वचन परमेश्वर के बारे में एक ऐसा चीज हमें बताइए कि ये जो वचन परमेश्वर के बारे में क्या कहता है।
बाइबल को जब देखते हैं, बाइबल परमेश्वर के विषय में बहुत कुछ बतलाता। परमेश्वर प्रेम है, परमेश्वर सनातन है, परमेश्वर युग युग है, परमेश्वर दयालु है, परमेश्वर क्षमावान थे, परमेश्वर कृपा का है।
जी,
लेकिन जब देखते हैं हम ड्यूटेरोनॉमी के पुस्तक में 32 और वर्स 4 में, परमेश्वर चट्टान है, उसका काम खरा है, उसकी सारी गति न्याय की है, वह सच्चा ईश्वर है।
कृपा का है। आमीन,
बाइबल क्या कहते हैं? बाइबल हम लोगों को ये बतलाती है कि परमेश्वर सच्चा ईश्वर है। तो ये जो बाइबल है प्रकट करते हैं सनातन प्रभु परमेश्वर जो सच्चा ईश्वर है।
आमीन, आमीन। आपने अभी अभी बताया कि परमेश्वर वो सच्चा है, और सच्चाई क्या है और सच्चाई को हम कहाँ से पा सकते हैं?
बहुत बहुत बढ़िया सवाल आप करते, ये सब सवाल कहाँ से लेकर आए
जी, हमारे विश्वासियों के पास ये सारे सवाल आते रहते हैं।
ये जानना हम धन्यवाद देते इन लोगों को जो इन तरह के सवाल आप लोगों को दिए। बाइबल कहते हैं यूहन्ना के पुस्तक 17 और 17 में, सत्य के द्वारा उन्हें पवित्र करो, तेरा वचन सत्य है। परमेश्वर सत्य है ना, जब प्रभु सत्य है उसका वचन, उसके वचन भी सत्य है।
आमीन, सत्य है,
तो जब परमेश्वर का जो वचन सत्य है, इसमें कोई खराबी नहीं है। अब बाइबल ये भी कहते हैं, तू सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्रता, आजादी देगा।
स्वतंत्र करेगा। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड.
तो बाइबल हम लोगों को आजादी देता है क्योंकि ये सत्य प्रभु परमेश्वर का सत्य वचन है।
Sharma ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपके पास, हमारे पास जैसे सवाल हैं आपके पास भी वैसे ही जवाब हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि परमेश्वर आपको अगुवाई कर रहे हैं और हम आपसे बहुत कुछ सीखेंगे। हम बहुत धन्यवादी हैं वाकई में कि जो हमारे मन में, हमारे दिमाग में ये सारे सवाल विचार घूमते रहता है हर एक समय, और अपने हमें मदद किया। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो जितना सवाल है हमारे जो नए विश्वास में आते हैं, यीशु मसीह को जानते हैं, वो कहीं तरह का तरह के से हमें सवाल करते हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि इस खास श्रृंखला के माध्यम से परमेश्वर का वचन उन लोगों तक पहुंचेगा और वो लोग आशीष होंगे। और आज की इस जो बातचीत है हम यहीं पे समाप्त करना चाहते हैं और हम आपसे निमंत्रण करना चाहते हैं, हमें आखिरी प्रार्थना में अगुवाई करें।
प्रभु जी धन्यवाद देते हैं कि आपने हम लोगों को अपना प्रेम पत्र दिया, जो तेरा धर्मशास्त्र है, पवित्र है, सत्य वचन है, क्योंकि तू ही सच्चा है। तो मदद करना प्रभु, ताकि हम सब आपके वचन को अपनाएं, क्योंकि यीशु मसीह का प्रेम कहानी है, आपके विषय में जाने और उस आनंद जीवन के राह पर चले जो तेरा चाहते कि हम सब उसको प्राप्त करें। इस वचन को हम लोग अपनी ज़िंदगी में रखें और अपनी ज़िंदगी में सुधार के कार्रवाई करें प्रभु। ये प्रार्थना यीशु के नाम, आमीन।
आमीन। आप प्रिय दर्शकों, हम आप तमामों का भी धन्यवाद देना चाहते हैं कि धीरज पूर्वक आपने इस वचनों को सुना और ग्रहण किया। और हम उम्मीद करते हैं कि जब आप इसको पढ़ेंगे आपके पास ढेर सारे सवाल भी होंगे और परमेश्वर आपको उन सारे सवालों का उत्तर देगा, जवाब देगा। हमारे साथ बने रहिएगा और हम उम्मीद करते हैं कि हम एक ऐसा ही खास विषय के साथ हम आपके पास आएंगे। हमारे इस हिंदी होप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि परमेश्वर का वचन आपको मदद देगा। इस चैनल के माध्यम से आप इस चैनल को दूसरों के तक जरूर साझा करेगा। परमेश्वर आप सभी को बहुत आयत के आशीष दे और आपको सुरक्षित रखे। आमीन।